अरे गबराती क्यों हो देशमोक, अब तक तो जलकर राख बन चुका होगा, अरे तुम लोगों का अपने दोस्तों पर भरुजा ही नहीं है, बस बस अब ये भाशन बन करो हमारे कान के परदे पट रहे हैं, बस बन कर, कौन बोल रहा है, चिलाव मत, और मेरी बात अच्छी तरह से अपने भेजे में उतार ले, तुने मेरी राख मंगवाई ती टिका लगाने के लिए, मैंने तरह भड़वो की राख भेजिये, पूरे बदन को लगा ले, ठंडा कर, अपना भेजा ठंडा कर, जतुर सिंग के आद्मियों के चाना, तुम जैसे पागणों के बस की बात नहीं है, ठंडा कर, यकीन नहीं आता तो उस राख को मसल कर दे, तेरे पालतू कुट्टे की निशानिया उसमें मौजूद है, अबे हराम के, तुने जलती हुई आख में हाथ डाला है, हम तुमें ऐसे जलाएंगे, कि तेरे जाने वालों को, गंगा में बहाने के लिए, तेरी राख भी नसीब नहीं होगी, अरे मुझे जलाने की बात छोड़, मैं तो तुझे ऐसी मौत मारूँगा, ना तो तुझे जमीन नसीब होगी ना आस्मा, चाथ उर्जिंग उपर वाले के हाथ से तु बचे ना बचे, लेकिन मेरे हाथ से तेरे को कोई ने बचा सकता, अगर एक बाप के आउलाद है, तो एक बार मेरे सामने आकर दिखा, तु भौकता बहुत है अराम के, और भौकने वाले कुट्टे हमें पसंद नहीं, अगर अपने बाप के आउलाद है, तो आजाना महालक्षमी चौक पे, हम हर साल नौरत्री को मा की पूजा करने वहाँ जाते हैं, अरे जितनी मन्नते मांगने आए आखरी बाप, ये तेरी जिन्दगी के आखरी पूजा होगा,